हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सबको अपना परिवार प्रतिज्ञा परिवार पर। आइए आज आप लोग का अगला एपिसोड में मैं आपको वेलकम करता हूं। आज का नया टॉपिक है, जैसे कि आपकी बोर्ड पर दिख, दिख, दिख रहा होगा, प्लांट Marphology, पादप आकृति। अब समझना यह है कि पादप आप आकृति क्या है सर, प्लांट Marphology क्या है सर। बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। पादप जगत हम लोग वहाँ पढ़ लिए थे और उसमें हम लोग प्लांट किंगडम के बारे में सारी बात सीखे थे। आज हम लोग पादपों मतलब पेड़ पौधे का वर्गीकरण करने वाले हैं। जो रियल आपके घर के आसपास पेड़ पौधे होंगे उसी का वर्गीकरण करने वाले हैं। दोस्तों आज जो है प्लांट Marphology को चैप्टर है उसमें हम क्या-क्या करने वाले हैं। देखिए हमारे पास एक पौधा है, एक पौधा है, इसी पौधा का हम आज वर्गीकरण करेंगे, इसी पौधा के बारे में हम पढ़ेंगे। मतलब कि यही पौधा के बारे में नहीं पढ़ेंगे, मतलब कि पौधाओं के बारे में पढ़ेंगे। इसी को हम प्लांट Marphology कहते हैं। दोस्तों इसमें बहुत सारे बात पढ़ना है। प्लांट Marphology में क्या-क्या पढ़ना है, पौधा का जड़ पढ़ना है, पौधा का तना पढ़ना है, पौधा का पत्तियां पढ़ना है, कई ऐसे हैं जो हमें पौधा के बारे में पढ़ने हैं। तो ये जो आपका हुआ ना, अगर आप यहाँ दिख पा रहे होंगे तो ये व्हाइट व्हाइट जो होते हैं यही आपका पौधा का जड़ है। अगर आपको दिख पा रहा हो तो बढ़िया बात है, यही आपका क्या है, पौधा का जड़ है। और इससे यहाँ गया हुआ ये देखो आपको तना है, और फिर ये देखो आपकी पत्तियां हैं, फिर धीरे धीरे यहाँ आएगा और पौधा अपना पुष्प लगाएगा, फूल लगाएगा। ये सारी काम में इसी में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो आज के टॉपिक में हम स्टार्ट करने वाले हैं प्लांट Marphology, और प्लांट Marphology में हम आज पढ़ेंगे जड़ के बारे में। मतलब हमारा कहानी आज इतना भर में चलने वाले, व्हाइट वाला बात चलने वाले, देख पा रहे हैं ना, इतने बग में हमें चलने वाले हैं, मतलब कि इसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो प्लांट Marphology समझ में आ गया कि पादप आकृति में क्या, तो आराम से पेड़ लिए, इसके बता देखो जी जड़ पढ़ा देंगे, तना पढ़ा देंगे, पत्तियां पढ़ा देंगे, फूल पढ़ा देंगे, बीज पढ़ा देंगे, यही सब क्या होते हैं पादपों का आकृति यानी प्लांट Marphology. अब समझते हैं दोस्तों, हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो प्लांट Marphology में हम आपको स्टार्ट करने वाले आज का नया टॉपिक जिनका नाम है रूट, मतलब कि जड़। हम लोग नीचे से शुरुआत कर रहे हैं, ऊपर से नीचे नहीं, नीचे से। कहा सुने ना कि अगर जड़ मजबूत रहेगा तो पौधा लंबा होगा, इसलिए मैथ हो साइंस हो बेसिक मजबूत करना पड़ता है। तो आज हम लोग प्लांट Marphology को जड़ मजबूत करने की प्रयास करने वाले हैं। तो सबसे पहले आज जो हम लोग पढ़ेंगे वो आपका जड़। जड़ को इंग्लिश में रूट कहा जाता है। क्या बोलते हैं दोस्तों, रूट। मतलब कि आज हम जड़ के बारे में कहते हैं। अब जड़ किसे कहते हैं तो सबको पता है, जड़ इसको कहते हैं, और क्या इसको कहते हैं जो पेड़ के सबसे निचला होते हैं। अब यहाँ पे चीजों को समझने के हम क्या करते हैं दोस्तों, प्रयास करते हैं। सबसे पहले जड़। अब यहाँ पे जड़ कहीं कहीं इसका नाम है मूल भी, इसको लिखा हुआ मूल, मूल है ना, मूल या जड़, ये इस इतनी सारे नाम में आपको इसमें रहेगा। अब समझना है कि सर जड़ का विकास कहाँ से होते हैं। तो अगर एक नॉर्मल यहाँ पे फिगर भी समझा देते हैं आपको। मान लीजिए इस प्रकार से आपके कुछ ऐसे होते हैं, अगर बीज फटा तो कुछ इस प्रकार से बनने वाले होंगे। और ये जो दोस्तों बीज फटने के बाद और यहाँ से कुछ ऐसे बाहर निकलेंगे, ऐसे, ये आपका ऊपर जाएगा तना की ओर, और यहाँ से कुछ ऐसे निकलेंगे, ये आपका कहाँ जाएगा, यही यही आपका क्या कहलाएगा, तो जड़ की मामला होते हैं। मतलब कि एक तना होते हैं और एक आपका क्या होते हैं दोस्तों, जड़। अब यहाँ पे बीज फटते हैं, अब यहाँ पे ये वाला हिस्सा, जैसे कहने का मतलब ए वाला हिस्सा, ये जो आपके यहाँ से व्हाइट व्हाइट कलर का ये, ये पूरा ऐसे आ रहा होगा, इसी को हम क्या कहते हैं, जड़। और जहां से निकलता है ये पूरा हिस्सा जो कहलाएगा, ए वाला पूरा कवर, मतलब कि ए वाला हिस्सा, इसको हम लोग कहते हैं मूलांकर। क्या कहते हैं, मूलांकर। यानी कि ये आपका पूरे के पूरे ऐसे जो आएंगे ना, इसी को हम लोग बोलते हैं मूलांकर। और आपको सिंपल बात समझना है कि जड़ का ग्रोथ जो है, यानी कि जड़ का विकास जो है वो आपका कहाँ से होते हैं, तो जड़ का विकास होते हैं मूलांकर से। कहाँ से होंगे, मूलांकर। अब मूलांकर क्या है आपको समझ में आ गया होगा कि जब कोई भी बीज फटेगा, जब कोई भी बीज फटेगा और बीज जब फटेगा तो वो जमीन की तरफ जो जाएगा ना, जमीन की तरफ जाता है, उसी को हम मूलांकर कहते हैं। मतलब कि ए वाला हिस्सा आपका क्या होगा, मूलांकर, मतलब कि आपका निचला वाला हिस्सा क्या होगा, आपका मूलांकर होगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब दो बात याद रखना है, एक इसमें पढ़ना है जियोट्रॉप के बारे में, क्या पढ़ना है, जियोट्रॉप के बारे में, और एक आपको पढ़ना है फोटोट्रॉप। तो दो बातों आपको ध्यान रखना, फोटोट्रॉप पढ़ना है दोस्तों और एक आपका जियोट्रॉप। अब यहाँ पे फोटोट्रॉप कहने का मतलब प्रकाश संश्लेषण, तो याद रखना है कि क्या प्रकाश संश्लेषण, क्या जड़ प्रकाश संश्लेषण कर सकता है, तो इसमें याद रखना है कि नहीं। मतलब इसमें बायोलॉजी में निगेटिव का मतलब होता है कि नहीं, यह प्रकाश संश्लेषण नहीं करता है। प्रकाश संश्लेषण तो पौधा करता है पत्तियों के माध्यम से, जड़ प्रकाश संश्लेषण नहीं करता है। तो इसमें फोटोट्रॉप क्या होगा, निगेटिव होगा। निगेटिव मतलब नहीं, जैसे कि कोरोना निगेटिव तो मतलब हमको कोरोना नहीं हुआ, अगर कोरोना पॉजिटिव तो कोरोना हुआ। अगर पूछा जाए जियोट्रॉप, जियोट्रॉप कहने का मतलब कि क्या जड़ नीचे की ओर जाता है, क्या जड़ नीचे की ओर जाता है, तो जी हाँ, जड़ कहाँ होते हैं, तो जड़ जो होते हैं नीचे की ओर। तो अगर आएगा तो लिखना जियोट्रॉप पॉजिटिव होता है और फोटोट्रॉप निगेटिव होता है। जियोट्रॉप पॉजिटिव होता है, फोटोट्रॉप निगेटिव होता है। जियोट्रॉप पॉजिटिव होता है और फोटोट्रॉप निगेटिव होता है। बात समझ में आ गई। मतलब कि फोटोट्रॉप कहने का मतलब कि क्या जड़ प्रकाश संश्लेषण करेगा, ऊपर देखेगा, ऊपर जड़ नहीं जाएगा। क्या जड़ नीचे जाएगा, तो जी हाँ नीचे जड़ जाएगा। तो क्वेश्चन बनता है कि मूल जड़ में जियोट्रॉप क्या पॉजिटिव होता है, जी हाँ होता है। फोटोट्रॉप निगेटिव होता है, जी हाँ होता है।
इतनी बात समझ में? जियोट्रॉप मतलब जमीन की ओर जाना, तो जड़ कहाँ जाता है? जमीन की ओर, सही बात है। फोटोट्रॉप मतलब आसमान की ओर जाना, तो क्या जड़ आसमान की ओर जाता है? नहीं जाता है। बात समझ में आया दोस्तों? अब यहाँ पे समझना है कि सर जड़ करता क्या है, इस जड़ का वर्क समझाइए, ये जड़ का क्या करता है। तो जड़ जो होते हैं वह आपका पौधों को यांत्रिक सहायता देता है। जड़ जो है वह पौधों क्या होता है, आंतरिक सहायता देता है। अब कुछ लोग कहेगा कि हम भी तो पढ़ाए थे सर कि जड़, जल, जाइलम। नहीं, जड़ पौधों को क्या करता है, यांत्रिक सहायता देता है, लेकिन यह पौधे को सीधा खड़ा रखता है। ये पौधे को सीधा खड़ा, तो सर जड़ पानी कौन दिलाता है सर? तो यहाँ पे होते हैं रूट हेयर। क्या होते हैं? रूट हेयर होते हैं। रूट हेयर, रूट मतलब जड़, हेयर मतलब बाल, मतलब कि जड़ के बाल। क्या? जड़ के बाल। रूट हेयर कहने का मतलब जड़ के बाल। यही क्या करता है दोस्तों, यही जल का अवशोषण करता है। तो रूट हेयर जल का क्या करेगा, तो जल का अवशोषण करेगा, जल का अवशोषण करेगा। अब आपको समझ में आ रहा होगा सर ये बताइए कि आपका रियल जड़ किसको कहेंगे और रूट हेयर किसको कहेंगे। दोस्तों जो सीधे एकदम इस प्रकार से जाया जाता है ना, उसको हम जड़ कहते हैं, और पतला पतला टाइप के चारों तरफ रहेगा उसी को हम रीट, रीट हेयर कहते हैं। और यही पतला पतला जो होता है ना, पतला पतला होते हैं, यही क्या करता है दोस्तों, जल का अवशोषण, इसी को कहते हैं रूट हेयर। अब समझाओ सर, समझो, जैसे कि समझो ध्यान से, अगर कैमरा पर यहाँ दिख रहा होगा, दिख रहा है तो दोस्तों ये जो यहाँ से यहाँ आया हुआ है ए, ए मजबूत वाला मोटा वाला, इसी को कहते हैं हम जड़। क्या कहते हैं? जड़। और यह पानी नहीं अवशोषण करता, यह तो नीचे जाने की कोशिश करता है। अब जो ये पूरे के पूरे वाइट वाइट है ना, का देख रहे हैं उजला, जैसे लग रहा है कि बुढ़वा के बाल पक गेल, वैसा उजला उजला लग रहा है ना, ये इधर इधर, इसी को कहते हैं रूट हेयर। और पानी का अवशोषण यही करता है। तो ये, ये क्या करता है सर, आपको नहीं लग रहा है कि जितना अंदर जाएगा ही जड़ पौधा उतना खड़ा रहेगा, ये जितना अंदर जाएगा पौधा उतना खड़ा। तो ये क्या करता है, यांत्रिक सहायता देता है, क्या करने में, पौधों को सीधा खड़ा रखने में। और रूट हेयर सर ये जल को क्या करता है, अवशोषण करने का काम करता है। एक होता है रूट केप, क्या होता है, रूट केप। अब रूट केप क्या होता है, बड़ा ध्यान समझिएगा। यह क्या करता है, रूट केप जो है वह मिट्टी को खोदता है। तो यहाँ पे हमने लिखी जाए रूट केप, रूट केप। और रूट केप क्या करेगा, मिट्टी को खोदेगा, मिट्टी को खोदने का काम करता है। कौन भैया, कौन भैया, रूट केप। रूट केप क्या करता है सर, मिट्टी का खोदने का काम करता है। यह जो आपका निकल, यह जो पानी जो निकलते हैं, सिंपल समझने। अब यहाँ पे रूट केप, ये जो रूट केप, ये तो यहाँ वहाँ जड़ हुआ, और इस हिसाब से तिरछे टेढ़ किया गया हुआ, मतलब इसका कवर जो है, कैप मतलब टोपी, मतलब किसको हम क्या बोलते हैं, रूट कैप। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि मट्टी खोदना, मट्टी खोदना मतलब अंदर जाना और ये पूरा जड़ और ये मट्टी को खोदते खोदते जा रहा है ये वाला रूट कैप। कौन सा पौधा में रूट कैप नहीं होता है? तो जलीय पौधा में, क्योंकि जलीय पौधा में उतना ज़्यादा जड़ नहीं होता, तो इसकी कोई आवश्यकता नहीं होते हैं। तो लिख सकते हैं कि जलीय पौधा में रूट कैप नहीं पाया जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। अब हमको समझना है टाइप्स ऑफ roots के बारे में, मतलब कि जड़ के प्रकार। इतनी बात समझ में लो इसको, इसको क्या बोलेंगे? रूट हेयर। इसको क्या बोलेंगे? पूरे के पूरे जड़, इसको रूट कैप भी कहते हैं। जड़ जो है सर, जो खोदता है उसको रूट कैप कहते हैं, और जब खोद दिया और पूरा खड़ा हो गया तो उसको जड़ हो गया, ये रूट हेयर हो गया। ये क्या करता है सर? पानी का अवशोषण करता है। ये क्या करता है सर? यह आपका जमीन पौधे को सीधा खड़ा रखता है। रूट कैप क्या हुआ सर? जब ये आगे आगे बढ़ेगा तो रूट कैप, और पूरा टाइट हो जाएगा तो जड़। इतनी बात तो समझ में आया। जड़ कहाँ जाता है सर? जमीन के अंदर जाता है। तो क्या होगा? जियोट्रॉप पॉजिटिव होगा। क्या जड़ ऊपर जाएगा सर? नहीं जाएगा। तो फोटोट्रॉप क्या होगा? निगेटिव होगा। ये पूरा हिस्सा क्या कहलाता है सर? मूलांकर। क्या? मूलांकर। ये आपका क्या कहलाता है? मूलांकर। और मूलांकर से नीचे आएगा आपका मूलांकर, इधर नीचे वाला जड़ तरफ होगा, और ऊपर तना हम कल पढ़ाएंगे अगला वीडियो में, तो उसको हम प्रांकुर कहेंगे। तना के ऊपर भाग क्या है? प्रांकुर। अब सुनो ध्यान से, अब आपको पढ़ना है जड़ के प्रकार के बारे में। इतनी बात सबको जल्दी समझ गया। अब किसके बारे में पढ़ना दोस्तों? जड़ के प्रकार से समझना है हम लोग का कि जड़ का प्रकार क्या होता है। बढ़िया से चीज़ों को समझने की कोशिश करेगा कि आपका टाइप्स ऑफ रूट मतलब कि जड़ का प्रकार। अब सुनिए, सबसे पहला जड़ का प्रकार जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, जड़ का जो हम प्रकार पढ़ेंगे, सबसे पहला होता है मूसला जड़। क्या होता है? मूसला जड़। अब ये मूसला जड़ प्राथमिक जड़ है। मूसला जड़ कौन जड़ है? प्राथमिक जड़ है, और ये सभी पौधा में पाया जाता है। ये सभी पौधा में पाया जाता है और यह पौधा को सीधा रखता है। मतलब कि सीधे हम बताएं ना, इसी को हम बोलेंगे मूसला जड़। ये सभी पौधा में पाया जाएगा और ये पौधा को सीधा रखने का काम करेगा। तो सिंपल सी लिख लो मूसला जड़ में कि यह आपका पौधा को सीधा रखने में काम आते हैं, पौधा को सीधा रखने में के काम में आते हैं, सीधा रखने के काम में आते हैं। इतनी बात समझ में आया। और यह सभी में पाया जाता है, तो इसको हम लोग प्राथमिक जड़ भी कहते हैं। दूसरा जड़ का नाम है परजीवी जड़। क्या? परजीवी जड़। याद रखना दोस्तों, परजीवी जड़। अब नाम है इसका परजीवी। परजीवी कहने मतलब दूसरों पर आधार आश्रित रहता है, वैसा जड़ जो दूसरे पर आश्रित रहता है, जैसे कि अमरबेला का पौधा। अमरबेला का पौधा क्या होता है दोस्तों? यह आपका दूसरे पर आश्रित रहेगा। दूसरे पर क्या रहेगा? पर आश्रित, मतलब ये खुद खड़ा नहीं हो सकता है, यानी कि दूसरे पर आश्रित रहते हैं। जैसे देखते होंगे ना कि अमरबेला का पौधा क्या होते हैं कि भाई साहब दूसरे किसी पौधा में लर, अब एग्जाम्पल से समझिएगा, मान लीजिए कि पौधा है और ये पौधा में कभी गांव में देखना कोई पौधा है या फिर किसी कोई भी जगह ऐसा है, उसके पौधा के पतला पतला लर पूरा घुसल रहेगा, पेड़वा में पतला पतला लर रहेगा, उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम परजीवी। और इसका एग्जाम्पल जो पूछता है अमरबेला का पौधा, अमरबेला का पौधा इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है किसमें? परजीवी।
परजीवी का। अब जो नेक्स्ट हमें समझना है उसे हम लोग कहते हैं अधिपाद जड़। क्या? अधिपाद जड़। अधिपाद जड़ क्या होता है सर? ये तो समझा दिए कि दूसरे पर आश्रित होते हैं। अब अधिपाद क्या होता है? गांव में कभी कभी देखते होंगे कि तार के पेड़, तार जानते हैं ना, कोवा, तार के पेड़ में कभी कभी देखते हो तार के पेड़ होगा और जब तार के पेड़ में पीपर के पेड़ जलम जाता है, कभी कभी देखते हो ना कि तार का पेड़ लगल था और अधवा से पीपरा के पेड़ जलम गया, बर के पेड़ जलम गया। कैसे जलम जाता है सर? तो क्या होता है ना, पीपर ऊपर चिड़ै मुरई पीपर खाता है। कहाँ बैठ के खाता है सर? तो चिड़ै मुरई पीपर तार या खजूर पर बैठ के खाया और वो हमें से बिया को अपने मतलब कि लेटरिन के माध्यम से निकाल दिया। अब क्या होता है, कहीं कहीं मिट्टी उट्टी रहा तो बना लिया, धीरे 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 जड़ नीचे तक लग गया। तो आप देखते होंगे कि क्या होता होगा कि कोई भी पीपल बड़ तार के साथ लपेट के जलम जाता है, तो उसको कहते हैं अधिपात। मतलब जो दूसरा पर जलम गया, दूसरा पर जलम गया क्या कहलाएगा दोस्तों? अधिपात कहलाएगा। और इसका है आर्कटिक का पौधा सबसे बढ़िया उदाहरण है, आर्कटिक का पौधा। किसका? आर्कटिक का। तो जो दूसरे पर, दूसरे पर उग जाता है, इसे लिखो, दूसरे पर क्या हो जाते हैं? उग जाते हैं, दूसरे पर उग जाते हैं। और एक पौधा उदाहरण है आर्कटिक पौधा। क्या? आर्किड पौधा, सॉरी आर्किड पौधा। इतनी बात समझ में आ गया, कौन पौधा? आर्किड पौधा। नेक्स्ट क्या क्या है सर? अगला जड़ जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग कहते हैं आरोही जड़। क्या? आरोही जड़। अब यहाँ पे आरोही जड़ है। अब ये आरोही जड़ क्या होता है सर? बात को बड़ा ध्यान समझिएगा। आरोही जड़ क्या होता है सर? दीवार पर पकड़ कर चढ़ जाता है। कोई पौधा गाँव पौधा रहेगा जो दीवार पकड़ के ऐसे ऐसे चढ़त रहेगा, जैसे कद्दू उद्दू, कद्दू जानते हैं ना, कद्दू के पौधा, परोर उरोर, वो आपका क्या होगा, पूरा दीवार पर, दीवार पर के जो अलान उलान हम रख देते हैं ओकरा पर चढ़ जाता है। सुनो दोस्तों, गड़बड़ाना मत। परजीवी मतलब ये दूसरे पर आश्रित है, परजीवी मतलब दूसरे पर आश्रित है। पेड़ पौधे पर हल्का हल्का टाइप के, पतला टाइप के, रस्सी टाइप के, उसे कहेंगे परजीवी। और आरोही मतलब, आरोही मतलब किसी पर चढ़ जाना। देखना कद्दुआ, कद्दू रे कद्दू उद्दू, तो कद्दू उद्दू निकलेगा भुचूर से और निकले कहने कहने खोजते रहेगा ओकर टाप टाप के, तो उसको हम क्या कहते हैं? आरोही जड़। और इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है मनी प्लांट। क्या? मनी प्लांट। अब यहाँ पे मनी प्लांट क्या होता है सर? तो मनी प्लांट आपके शहरों में बड़े बड़े घर के अदर घर के पास से लगता है। हम लोग के पास कहाँ लगा? हम लोग के पास तो घर में कद्दू उद्दू लग जाता है, परोर लग जाएगा, झींगी लग जाएगा, सीम लग जाएगा, वही वही हमने की आरोही जड़ है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट है, उसका नाम अपस्थनिक जड़। क्या? अपस्थनिक जड़। अब ये क्या होता है सर? ये नया नाम सुने हैं, अब बड़ा ध्यान सुना। अपस्थनिक जड़ क्या होता है दोस्तों? इसको हम एडवेंचर रूट कहते हैं। ये आपका दो प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं? दो प्रकार के। अपस्थनिक जड़ कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। एक का नाम है, एक का नाम है स्तंभ मूल और एक का नाम है अस्तंभ जड़। यानी कि स्तंभ जड़ एक होंगे, स्तंभ जड़, और एक होंगे अस्तंभ जड़। अब दोनों में क्या क्या अंतर है, बड़ा ध्यान समझना। दोनों में क्या क्या अंतर है, दोनों में क्या क्या अंतर है, बड़ा ध्यान समझना। अब अपस्थनिक जड़ कहने का मतलब कि कोई पेड़ के बहरिया से जड़ निकल जाता है, कोई यो पेड़ रहेगा ना तो उसको बाहरे से अलग से जड़ निकल जाएगा। अब जैसे सुनो ध्यान से, जैसे बड़ा आराम से समझना है। अपस्थनिक जड़, एक आपका स्तंभ जड़ और एक आपका अवस्तंभ जड़। स्तंभ जड़ उसे कहते हैं जो 90 डिग्री के एंगल पर होते हैं, 90 डिग्री के एंगल। जैसे कि क्या होते हैं कि बरगद का पेड़, बरगद समझते हैं गांव में उसको बर बोलते हैं। अरे हाल ही हुआ था बर पूजा, तो लोग क्या करते हैं, बर के पेड़ को पूजा करते हैं। तो बरगद के पेड़, बरगद के पेड़ में लंबवत करके एक ऐसे ऐसे करके आपका क्या रहेगा, बरगद के पेड़ में एक लंबवत रहेगा। यानी कि बरगद का पेड़ जो है स्तंभ अपस्थनिक जड़ है। किसका पेड़? बरगद का पेड़, बरगद का पेड़। अब सुनो दोस्तों, एक होता है अवस्तंभ जो 90 डिग्री पर नहीं होते हैं। जैसे सर, जैसे कि आपके गन्ना होंगे, मक्का, जिनोरा जिसको हम लोग कहते हैं, तो गन्ना मक्का में क्या हो देखते होंगे आप लोग कि बगलवा से वो ऐसे निकल जाता होगा, बगलवा से जड़ निकल जाता होगा, ये बगलवा से निकल गया, ये बगलवा से निकल गया। तो ये जो आपके होते हैं ना, जहाँ पे जड़ साइड से आ जाते हैं, जहाँ पे साइड से आते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ उदाहरण लिख देते हैं, मक्का, मक्का, गन्ना, जिनोरा, ये सब समझ सकते हैं। अब स्तंभ जड़ाते हैं। एक जड़ और हमको पढ़ना है, उसे हम लोग रूपांतरण जड़ कहते हैं। क्या कहते हैं? रूपांतरण जड़। समझ में आ गया? एक बार फिर से रिपीट करते हैं। पहला मुसला जड़ जो सीधे रहता है, सभी पौधा में पाया जाता है, पौधा को सीधे रखता है। फिर क्या, परजीवी, दूसरे पर आश्रित रहता है, दूसरे पर क्या आश्रित, मतलब कि उसके बिना जिंदा नहीं रह सकता, अमरबेला का पौधा। फिर क्या अधिपाद, जो दूसरे पर, दूसरे पर जन्म जाता है, आर्कटिक का पौधा। अब जो आरोही, मतलब कहने का मतलब आरोही मतलब मनी प्लांट, जो आपका घर उर में आप देखे होंगे कि आपका घर ऊपर चढ़ जाता है, उसे क्या कहते हैं, आरोही। अब यहाँ पे क्या है, अपस्थनिक जड़, ये दो प्रकार के, 90 डिग्री पर रहेगा तो स्तंभ जड़, और 90 डिग्री पर नहीं रहेगा, साइड से निकलेगा, अवस्तंभ अपस्थनिक जड़। स्तंभ अपस्थनिक जड़ बरगद में लंबे लंबे आ जाता है, और गन्ना मक्का में साइड से निकल जाते हैं। इतनी बात समझ में आ गया। एक और लास्ट समझ लीजिए, एक होता है रूपांतरण जड़। कौन जड़? रूपांतरण जड़। अभी रूपांतरण जड़ क्या होता है सर, बड़ा ध्यान समझिएगा। रूपांतरण मतलब मॉडिफाई, मॉडिफाई मतलब खाने योग्य। क्या? खाने योग्य। जो खाने योग्य जड़ होते हैं उसे मॉडि आपका रूपांतरण या मॉडिफाई roots कहते हैं। अब उसमें क्या क्या आता है सर? अब एक बड़ा कंफ्यूजन होता होगा, एक रूपांतरण जड़ होता होगा और एक रूपांतरण तना होता है, यानी कौन सा जड़ कौन सा खाने योग्य तना है, मतलब ऐसे है कौन सा जड़ है और कौन सा तना है। तो दोस्तों याद रखना, अभी जड़ पढ़ा है तो जड़ के बारे में बता देंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम तना पढ़ा है तना के बारे में बता देंगे। दोस्तों एक बड़ा ध्यान समझना, वैसा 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 फल जो या फिर सीधा कोना बनाते हुए नीचे जमीन में चल जाता है उसे रूपांतरण जड़ या खाने योग्य जड़ कहा जाता है, या उस जड़ में आता है। जैसे सर, जैसे कि अगर मुरई के नाम सुने होंगे तो मुरई कुछ ऐसा होता होगा, ऐसा, और ये मुरई मान लें मुरई है, तो मुरई क्या हुआ कि कोना बनाते हुए सीधे जमीन में चल गया, तो मुरली जो हो गया ना, मुरली जो हो गया वह आपका रूपांतरण जड़ हो गया। मुरली क्या हो गया? रूपांतरण जड़। यानी कि आपसे क्वेश्चन पर इसमें कौन जड़ है और कौन तना है, तो जड़ का कंसेप्ट सुन लीजिए। जो कोना बनाते हुए, कोना बनाते हुए सीधे जमीन के अंदर चल जाता है, जमीन के अंदर चल जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम रूपांतरण जड़ कहते हैं। क्या भैया? रूपांतरण जड़। अब इसको देहाती कंसेप्ट बताइए ना सर, जो घपाक से वह नीचे चल जाए, कैसे घपाक से वह नीचे चल जाए, जैसे कि गाजर, गाजर के नाम सुना, गाजर, तो गाजर भी इस प्रकार कुछ होते होंगे और ऐसे नीचे चल गए तो गाजर आपका किस में आ जाएगा? जड़ में आ जाएगा। जो घपाक से कहाँ जाए? नीचे जाए। और उसी प्रकार से चुकंदर, तो चुकंदर भी आपका घपाक से कहाँ जाता है? नीचे जा जाता है। मतलब कि जो घपाक से नीचे चल जाए उसे हम क्या कहते हैं? जड़ कहते हैं। और उस जड़ क्या कहलाता है? तो रूपांतरण जड़ कहलाता है। अब हम बाकी जो है आपका एग्जाम्पल में रहेगा निम्नलिखित में कौन जड़ है कौन तना है, ये आपको पहचानने के लिए मिलेगा। तो जड़ तो पहचान लीजिएगा, तना का कंसेप्ट अगले दिन बता देंगे। तो जड़ क्या होता है? जो घपाक सेवन कहाँ चल जाए? नीचे। मुरई, मुरई देखते हैं ना, ऊपर मोटा नीचे पतला, घपाक सेवन चल गया। गाजर, शकरकंद, ये सब क्या हो रहा है? घपाक सेवन जा रहा है। देखें प्याज, प्याज थोड़ी घपाक सेवन जाता है, वो तो वही रह जाता है, तो कहाँ चल जाएगा? वो तना में चल जाएगा। तो मुरली, गाजर, ये सब क्या है? जड़ है। क्यों सर? यह कोना बनाता हुआ सीधे नीचे जाता है, या फिर देहाती भाषा में घपाक से नीचे जाता है, इसे कौन जड़ कहते हैं? रूपांतरण जड़, या इसको जड़ कहते हैं। दोस्तों ये आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया प्लांट ऑफ Marphology में एक पॉइंट जड़। वीडियो कैसा लगा होगा कमेंट कर जरूर बताएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय प्रतिज्ञा परिवार।